Welcome my dear students, आप सभी का स्वागत है हमारे official YouTube channel play with maths पर। जैसा हमने प्रीवियस एक वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन भी दे दिया था कि हम लोग क्या करने वाले हैं, तो हम लोग आज से मेंस की क्लास स्टार्ट कर रहे हैं और हमारी जो पहली क्लास होगी बच्चे वो होगी percentage की, ठीक है। हमारी पहली क्लास होगी वो होगी percentage की, ठीक है ना। हिंदी में बोलते हैं बच्चा प्रतिशत, ठीक है, प्रतिशत, percentage की क्लास होगी। और मैंने आपसे कहा था कि ये क्लास अपनी मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से हो रही है, ठीक है। ये क्लास अपनी मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से हो रही है और इसमें हम क्वेश्चंस के लेवल थोड़े से हाई रखेंगे, अच्छे लेवल का रखेंगे, अच्छे कंटेंट रखेंगे और अपने पास बहुत अच्छी एक टाइम मिला हुआ है तो इसमें हम बहुत अपडेटेड लेवल का क्वेश्चंस क्रिएट करके आपको प्रोवाइड करेंगे। और प्रॉमिस करता हूं आपसे कि अगर आपको सही मायने में हमने चीज़ों को डिस्कस करा है और पढ़ाया है तो मेंस देने से पहले इस वीडियोस को हमारे ज़रूर देखना। हम लगभग हर टॉपिक पर हमारा फोकस है कि हम बेहतर सवाल करा पाएँ और इसलिए हमने सबसे पहला टॉपिक स्टार्ट भी कर लिया है percentage. पूरे मैथमेटिक्स का बैकबोन माना जाता है और यहाँ से आपके मेंस में ध्यान दें बच्चे, यहाँ से आपके मेंस के एग्जाम में पाँच से छः मिनिमम, मिनिमम पाँच से छः और मैक्सिमम हम कुछ कह नहीं सकते, लेकिन जहाँ तक मेरा अनुमान है आठ से नौ क्वेश्चंस डन आता है। बहुत अच्छे लेवल पे नंबर ऑफ क्वेश्चन का कलेक्शन यहाँ से होता है, मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। मतलब मान के चलो कि दस से सोलह, दस से पंद्रह या सोलह के आसपास का नंबर, पंद्रह नहीं बोल सकते लेकिन सोलह, दस से सोलह के आसपास का नंबर आपसे यहाँ पे मिलेगा मेंस में, ठीक है। और percentage स्ट्रांग होगा तो प्रॉफिट लॉस भी स्ट्रांग होगा, क्योंकि एक दूसरे से बहुत बढ़िया लेवल पे लिंक करते हैं, ठीक है। तो आइए हम सीधे सीधे सवाल पे आएंगे, ठीक है, और क्वेश्चन आपको स्क्रीन पर डिस्प्ले हो जाएगा बच्चे, ठीक है। तो चल भाई आ जाते हैं अपने पहले सवाल पर, percentage का पहला सवाल। यहाँ से पाँच से छः या आठ से नौ क्वेश्चन आपके मेंस में आते हैं और यहाँ पे हम तीस से चालीस सवाल बच्चे कर रहे होंगे, ठीक है। हाँ, तो पहला सवाल ध्यान से समझना बच्चे, कह रहा है a man buy three type three type one cake and six type two cake for nine hundred rupees. एक व्यक्ति जो है टाइप वन के तीन केक और टाइप टू के सिक्स केक खरीदता है कुल नौ सौ रुपये में। He sell type one cake at a profit of fifteen percent and type two cake at a loss of ten percent. If his overall profit is thirty rupee, the cost price of type one and type two cake is. इसे हिंदी में पढ़ दूं, कह रहा है कि कोई व्यक्ति टाइप वन के तीन केक और टाइप टू के सिक्स केक नौ सौ रुपये में खरीदता है। वह टाइप वन के केक को पंद्रह परसेंट लाभ पर और टाइप टू के केक को टेन परसेंट के लॉस पर सेल करता है। यदि उसे कुल तीस रुपया का लाभ हो तो टाइप वन और टाइप टू के केक का क्रय मूल्य ज्ञात करें।
बच्चे बहुत ही बढ़िया सवाल, और ये सवाल आपके मेंस में पूछा गया है, मेंस के पेपर में ये सवाल पूछा गया है। इसको हम लोग यहाँ पे कई तरीकों से कर सकते हैं, इसको हम रेशियो से भी कर सकते हैं, इसे हम एलिगेशन से भी कर सकते हैं। हम आपको इसे एलिगेशन से करके बता रहे हैं। कह रहा है कि टाइप वन के तीन केक हैं बच्चे, टाइप वन के तीन केक हैं, टाइप वन के थ्री केक हैं, जिसको बेचा गया दस पर, सॉरी, फिफ्टीन परसेंट के प्रॉफिट में, फिफ्टीन परसेंट के प्रॉफिट में। और टाइप टू के हमारे पास सिक्स केक हैं जिनको बेचा गया है टेन परसेंट लॉस, तो टेन परसेंट लॉस तो उसको माइनस में आप दिखा दें, ठीक है। तो टाइप वन और टाइप टू फिफ्टीन परसेंट प्रॉफिट और टेन परसेंट लॉस, और इनकी कुल कीमत है नौ सौ रुपये, और ओवरऑल एग्रीगेट जो प्रॉफिट हुआ वो तीस रुपये का हुआ। तो पूरा एग्रीगेट जो प्रॉफिट हुआ वो तीस रुपये का हुआ, किस पर बच्चे, नौ सौ रुपये पर, इंटू हंड्रेड अगर हम कर दें तो यहाँ से सॉल्व होगा तीस, यहाँ पे हो जाएगा थ्री से कटी जाएगा भाई, तो ten by three percent overall in whole transaction aggregate profit है। तो ten by three percent aggregate profit percent है, एग्रीगेट प्रॉफिट परसेंट है। चलो तो अगर हम इसको एलिगेशन लगा दें बच्चे, तो अगर एलिगेशन लगाओगे तो ध्यान दो डिनोमिनेटर में थ्री है तो सब जगह थ्री का मल्टीप्लाई कर दें ताकि हमें कैलकुलेशन में थोड़ा सा कंफर्ट जोन मिल जाए। तो सब में हमने थ्री का मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी फाइव परसेंट, ये हो जाएगा माइनस थर्टी परसेंट और ये हो जाएगा आपका फाइनली टेन परसेंट, ठीक है। तो माइनस थर्टी और यहाँ पे टेन, तो ये हो जाएगा आपका टोटल फोर्टी परसेंट, और यहाँ पे फोर्टी फाइव और टेन, तो यहाँ हो जाएगा आपका थर्टी फाइव परसेंट, ठीक है ना। क्योंकि माइनस है, माइनस माइनस बच्चे ऐड हो जाएगा, यहाँ फोर्टी फाइव टेन तो ये थर्टी फाइव हो जाएगा। सॉल्व करेंगे, परसेंट से परसेंट खत्म हो जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच का आठ गुना चालीस। इसका मतलब टाइप वन के केक का जो कॉस्ट प्राइस था वो आठ रुपया था और टाइप सेवन का, टाइप टू का सेवन था। तो आठ और सात अगर हम ऐड कर लें बच्चे तो आ जाएगा पंद्रह, जबकि इसकी वैल्यू टोटली कंबाइंड नौ सौ रुपये है, तो पंद्रह छक्का नब्बे, छः सौ रुपया हो गया। तो छः सौ रुपया हो गया बच्चे, तो छः सौ गुना आप यहाँ करेंगे तो आठ छक अड़तालीस, चार सौ अस्सी रुपया। ये तीन केक का प्राइस है, तो एक का तो तीन एकम तीन और तीन छक अट्ठारह जीरो एक सौ साठ रुपया। और यहाँ पे अगर हम छः सौ कर दें तो सात छंग बयालीस, ये चार सौ बीस रुपया, और ये सिक्स केक का है तो छः सत्ते बयालीस, तो सत्तर रुपया हमारा हो जाएगा ये कॉस्ट प्राइस, ठीक है, सत्तर रुपया हो जाएगा हमारा ये कॉस्ट प्राइस। ओके, तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज़ें बेहतर तरीके से समझ में आ गई होंगी, ठीक है। और बच्चे ये बहुत बढ़िया लेवल का एक सवाल था जिसको हमने एलिगेशन सॉल्व किया। मैं आपको बता दूं इसको आप रेशो से भी कर सकते थे और आप इसको हेल्प ऑफ द ऑप्शन भी कर सकते थे। कैसे भाई, टाइप वन के थ्री आर्टिकल है, टाइप टू के आपके सिक्स आर्टिकल है, लेकिन टाइप वन को जो सेल किया गया वो फिफ्टीन परसेंट पर किया गया। तो फिफ्टीन परसेंट पर किया गया तो फिफ्टीन परसेंट का जो फ्रैक्शन होता है वो थ्री बाई ट्वेंटी होता है, ठीक है ना। फिर फिफ्टीन बाई हंड्रेड हो जाएगा ना, तो पाँच का तीन गुना, हाँ थ्री बाई ट्वेंटी होता है। तो थ्री का प्रॉफिट हुआ किस पर, ट्वेंटी पर, और ट्वेंटी क्या है, कॉस्ट प्राइस। तो ट्वेंटी का जो मल्टीपल होगा वही आपका आंसर हो रहा होगा, ठीक है ना। ट्वेंटी का जो मल्टीपल होगा वही आंसर हो रहा होगा। ये ten percent loss, ten percent loss मतलब वन बाई टेन, तो जो कॉस्ट प्राइस होगा वो टेन होगा, तो टेन कॉस्ट प्राइस होगा तो टेन का मल्टीपल आंसर है, तो टेन का डिविजिबल आपका फाइनल आंसर होगा जो आपसे पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन के हेल्प से भी कर सकते थे, रेशो से भी कर सकते थे, एलिगेशन से भी कर सकते थे, और एक तरीका आपको और बता दूं तो ये एग्रीगेट percentage वैल्यू से भी कर सकते हैं, जो हमने आपको क्लासेस में कभी बताया भी होगा, जेएसएम अप्रोच। अभी मैं आगे इस पे सवाल भी आपको कराऊंगा, मतलब एग्रीगेट percentage के कैलकुलेटिव मेथड से, मतलब इफेक्टिव कैलकुलेटिव जो परसेंट का मेथड होता है उससे भी आप इसे कर सकते थे, क्योंकि जहां जहां एलिगेशन अप्लाई होता है वहां वहां हम जेएसएम भी अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए उम्मीद करता हूं कि आपको समझ आ गया होगा, और नहीं तो आप वीडियो को बैक करके फिर से इस सवाल को समझ लेंगे। ये सवाल आपके मेंस में बच्चे पूछा गया है, हाँ, और बहुत ही बढ़िया लेवल का सवाल था, ठीक। चलो अगले सवाल की तरफ आते हैं, नेक्स्ट सवाल करते हैं बच्चे। अगला क्वेश्चन क्या है जरा ध्यान देना भाई। हाँ हम्म अगला क्वेश्चन क्या है भाई, ध्यान दो। कह रहा है in a party only couple are invited. forty if forty four point four four percent of invited people are vegetarian and sixty percent of male are non-vegetarian, comma, then find the number of father if twenty percent of male have children. It is given that nine hundred twenty women are non-vegetarian. Hindi में पढ़ दूं, किसी पार्टी में केवल विवाहित जोड़ों को बुलाया जाता है। यदि बुलाए गए लोगों में चौवालीस दशमलव चार चार परसेंट लोग शाकाहारी हैं और साठ परसेंट पुरुष मांसाहारी हैं, तब पार्टी में उपस्थित पिताओं की संख्या, पिता की संख्या ज्ञात करें यदि बीस परसेंट पुरुष ही पिता हैं और नौ सौ बीस महिलाएं मांसाहारी हैं। तो कह रहा है किसी पार्टी में केवल विवाहित जोड़ों को बुलाया गया, मतलब कपल को बुलाया गया। यदि बुलाए गए लोगों में चवालीस पॉइंट फोर फोर परसेंट लोग शाकाहारी है, forty four point four four percent लोग ही शाकाहारी हैं, वेजिटेरियन है। तो 44.44 का मतलब होता है बच्चे फोर बाई नाइन। इसका मतलब हमने percentage को फ्रैक्शन में लिखना पढ़ना आपको लगभग हर वीडियोस में समझाया है और अपनी ऑफलाइन क्लासेस में तो समझाया ही समझाया है, अपनी वीडियोस में भी समझाया है। तो 44.44% लोग ऐसे हैं जो वेजिटेरियन हैं। इसका मतलब चार वेजिटेरियन है। कब? अगर टोटल कपल हमारे पास नाइन है तो उसमें चार वेजिटेरियन हैं, उसमें चार वेजिटेरियन है। तो अगर चार वेजिटेरियन है इसका मतलब पक्का है कि जो फाइव होंगे वो नॉन वेजिटेरियन होंगे, जो फाइव होंगे वो नॉन, अगर ये वी लिख दिया वेजिटेरियन है तो ये नॉन वेजिटेरियन होंगे। ओके, और जो हमारे बच गए भाई वो नॉन वेजिटेरियन और चार क्या हो गए वेजिटेरियन। लेकिन जो नौ बुलाए गए हैं पार्टी में वो सारे के सारे क्या हैं, वो सारे के सारे हैं कपल, विवाहित जोड़ों को बुलाया गया। तो बच्चे अगर चार लोग को, नौ लोग को बुलाया गया तो इसमें विवाहित कपल हैं, इसका मतलब साढ़े चार सौ आपके मेल होंगे तो साढ़े चार सौ आपके फीमेल भी होंगे, साढ़े चार सौ आपके मेल होंगे और साढ़े चार सौ ही आपके फीमेल भी होंगे, पक्का। ठीक है, सॉरी यार, साढ़े चार सौ मैंने इसलिए कर दिया क्योंकि हम इसको नौ सौ मान रहे हैं, ठीक है, इसे नौ सौ मान रहे हैं। और नौ सौ में ये जो चार सौ हैं ये हमारे क्या हैं, ये हमारे वेजिटेरियन हैं। तो इसका मतलब जो पाँच सौ हैं वो क्या है, वो नॉन वेजिटेरियन है। ओके, चलो आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है कि भाई इनमें से साठ परसेंट पुरुष मांसाहारी हैं, साठ परसेंट पुरुष, साठ परसेंट जो पुरुष हैं वो मांसाहारी हैं। तो इसका अगर साठ परसेंट आप निकालें तो देखें भाई कितना आएगा, साठ परसेंट हो जाएगा आपका हाँ, थ्री बाई फाइव, मतलब चार छः चौके चौबीस और तीस, दो सौ सत्तर मेल आपके जो हैं वो आपके टोटल मांसाहारी हैं। ओके, ये मांसाहारी हो गए। फिर कह रहा है तब पार्टी में उपस्थित पिता की संख्या बताएं यदि बीस परसेंट पिता ही, पुरुष ही पिता हैं और नौ सौ बीस महिलाएं मांसाहारी हैं। ठीक है, तो मांसाहारी मतलब नॉन वेजिटेरियन जो नॉन वेज खाते हैं वो हैं दो सौ सत्तर मेल और कुल पाँच सौ हैं, इसका मतलब कि दो सौ तीस फीमेल जो हैं वो मांसाहारी हैं और दो सौ तीस फीमेल नहीं, कुल फाइनली अगर आप गौर करें तो नौ सौ बीस हैं। क्यों भाई नौ सौ बीस हैं, जिनकी संख्या मेरे को लगता है चार गुने पे जाएगी, चार तीन बारह और चार दो आठ एक नौ नौ, चार गुना चला गया। तो मैं जानना चाहता हूं कुल चार गुना, एक बार गुना बैठा तो जिसको पूछे उसको उतना गुना करो, चार गुना कर दो इसका तो ज़ीरो और चार पंजे बीस, ज़ीरो, चार चौके सोलह दो अट्ठारह, अट्ठारह सौ कुल मेल इनवाइट थे। और कहा जा रहा है कि इस मेल में केवल बीस परसेंट मेल ही फादर हैं, तो बीस परसेंट मतलब बच्चा एक बटा पाँच, एक बटा पाँच ही जो है वो फादर है। तो यहाँ से कर दो भाई पाँच नहीं पंद्रह, तीन पाँच छः के तीस जीरो, तो तीन सौ साठ फादर हैं, तीन सौ साठ फादर हैं। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपको चीज़ें बेहतर समझ में आ गया होगा कि कुल नाइन थे तो चार थे वेजिटेरियन, तो नौ सौ माना तो चार सौ हो गए। नौ सौ टोटल को बुलाया गया जिसमें चार सौ पचास मेल चार सौ पचास फीमेल, क्योंकि कपल बुलाया गया था। और पाँच सौ हमारे क्या थे, नॉन वेजिटेरियन। साठ परसेंट मेल क्या है, मांसाहारी हैं, दो सत्तर हो गया बच्चे, दो सत्तर मांसाहारी यहाँ हो गए कुल मांसाहारी। पाँच सौ मतलब घटा दो यहाँ से तो आगे दो सौ तीस क्या फीमेल मांसाहारी हैं, इनकी संख्या नौ सौ बीस है, चार गुने पर नंबर बैठा, मेल को चार गुना कर दिया अठारह सौ, इसका मतलब अठारह सौ पुरुष थे, उसमें बीस परसेंट पुरुष ही पिता है, मतलब उनके बच्चे हैं, तो एक बटे पाँच तो तीन सौ साठ हो गया। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि ये भी बात आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट अगले सवाल की तरफ। अपना अगला सवाल क्या है ज़रा ध्यान दें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है ज़रा ध्यान देंगे भाई हम लोग। अगला सवाल, हम्म अगला सवाल तीसरा, तीसरा सवाल है, कह रहा है बहुत बेहतरीन सवाल है, बहुत बढ़िया सवाल है। A club has raised seventy five percent of the amount it needed for a new building by receiving an average donation of six hundred rupees from the people already solicited. ठीक है, represent sixty percent of the people the club will ask for donation. If the club is to raise exactly the amount needed for the new building, what should be the average donation from the remaining people to be solicited? Question आपको डिस्प्ले पे दिख रहा होगा, मैं हिंदी में पढ़ दूं। एक संस्था ने एक नई इमारत बनाने के लिए कुछ लोगों से चंदा एकत्रित किया। एक संस्था है जो एक नई इमारत बनाना चाहती है और उसमें कुछ लोगों से चंदा लिया। चंदा देने वाले लोगों में से साठ परसेंट ने छः सौ रुपये व्यक्ति, छः सौ रुपये प्रति व्यक्ति चंदा लेकर संस्था ने कुल ज़रूरत का पचहत्तर परसेंट चंदा ले लिया। अच्छा, संस्था है जो चंदा लेकर के इमारत बनाना चाहती है, जिनमें चंदा देने वाले लोग साठ परसेंट लोग हैं। तो अगर टोटल हमने हंड्रेड परसेंट लोगों को माना तो साठ परसेंट लोगों ने चंदा दिया, तो चालीस परसेंट यानी चालीस लोगों ने चंदा नहीं दिया। जो साठ लोगों ने चंदा दिया उसमें प्रत्येक व्यक्ति छः सौ रुपया चंदा दिया, तो कुल छत्तीस सौ रुपया इकट्ठा हो गया। और ये जो छत्तीस सौ रुपया इकट्ठा हुआ वो पूरे जितने कलेक्शन चाहिए उसका सेवेंटी फाइव परसेंट है। जितना कलेक्शन चाहिए उसका सेवेंटी फाइव परसेंट है, मतलब जो कुल कलेक्शन चाहिए उसका सेवेंटी फाइव परसेंट है ये। ठीक है, ये सेवेंटी फाइव परसेंट है। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि सेवेंटी फाइव परसेंट की वैल्यू होती है थ्री बाई फोर, यानी अगर कुल चंदा हमें चाहिए चार तो तीन यूनिट यानी सेवेंटी फाइव परसेंट तीन यूनिट चंदा हमें मिल चुका है, तो हमें एक यूनिट चंदा और चाहिए। और वो चाहिए कितने लोगों से?
चार चालीस लोगों से। तो तीन की वैल्यू मतलब तीन यूनिट लोग ने चंदा दिया, मतलब कुल चार लोग हैं चंदा देने वाले, जिसमें से तीन लोगों ने चंदा दिया है, एक लोग से लेना है, सॉरी कुल यूनिट हमको चंदा चाहिए चार रुपया, जिसमें तीन यूनिट चंदा मिला हुआ है, एक यूनिट चंदा हमें लेना है और वो लेना है चालीस लोग से। तो तीन की वैल्यू है बच्चे छत्तीस सौ, तो ये हो जाएगा बारह सौ गुने पे, और अगर बारह सौ गुने पे हो गया तो यहाँ बारह सौ गुना कर दो बच्चे, ये आ जाएगा तुम्हारा बारह सौ, और ये बारह सौ रुपया चालीस लोगों से लेना है तो एक लोग से लेना है मेरे को तीन सौ रुपया। तो जो रिमेनिंग पीपल हैं उनसे हमें प्रत्येक व्यक्ति से तीन सौ रुपया चंदा लेना पड़ेगा। फिर से बता दूं, एक संस्था है जो चंदा लेकर एक इमारत बनाना चाहती है, जिसमें साठ परसेंट लोगों ने चंदा दिया और प्रत्येक लोगों ने छः सौ रुपया दिया, तो जो कलेक्शन आया वो टोटल कलेक्शन का सेवेंटी फाइव परसेंट है। तो seventy five percent three by four मतलब अगर पूरा कलेक्शन चार है तो तीन रुपए का कलेक्शन हो चुका है। तो जो रिमेनिंग कलेक्शन है वो एक रुपया है, और ये कलेक्शन हमें लेना है चालीस लोग से कलेक्ट करना है। तो प्रत्येक से कितना हम लें, तो तीन की वैल्यू छत्तीस सौ बच्चे, बारह सौ गुना पे नंबर बैठा और एक बार गुना बैठा तो सवाल में हर वैल्यू उतने गुने पे जाती है, बारह सौ गुना ये बारह सौ हो जाएगा। तो बारह सौ रुपया में कलेक्शन चाहिए चालीस लोग से, तो एक लोग से में चाहिए तीन सौ रुपया। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि ये भी सवाल आपको बढ़िया से समझ आ गया होगा बच्चे। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ये अपना तीसरा सवाल था। हम आते हैं बच्चे अपने चौथे सवाल की तरफ। फोर्थ क्वेश्चन अपना क्या है, ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन अपना क्या है ज़रा देख लेते हैं भाई। चौथा सवाल <clears throat> चौथा सवाल भी काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी बेहतर है और बहुत ही फेमस सवाल। ये भी सवाल आपके मेंस के पेपर में पूछा जा चुका है, ठीक है ना, बहुत और बहुत फेमस सवाल है, शायद आप लोगों ने भी इस सवाल को कई बार देखा भी होगा। कह रहा है कि एक कारखाने में तीन तरह की मशीन क्रमशः M1, M2 और M3 हैं, जो कुल उत्पादन का क्रमशः 25%, 35% और 40% उत्पादन करती हैं। एक कारखाने में कुल तीन मशीन हैं, M1 और M2 और M3, जो क्रमशः टोटल उत्पादन का, अगर हमने टोटल उत्पादन बच्चे मान लिया कि हमारा टोटल उत्पादन, टोटल प्रोडक्शन हंड्रेड परसेंट है या हंड्रेड परसेंट हमारा मशीन का प्रोडक्शन है, तो तीन machine M one, M two, M three हैं, जिसमें पहली मशीन पच्चीस परसेंट यानी पच्चीस यूनिट, हंड्रेड परसेंट का पच्चीस परसेंट मतलब कुल उत्पादन का पच्चीस परसेंट मतलब ट्वेंटी फाइव उत्पादन कर देती है यूनिट, और ये थर्टी फाइव परसेंट मतलब थर्टी फाइव यूनिट उत्पादन करती है, और ये फोर्टी परसेंट मतलब फोर्टी यूनिट उत्पादन करती है, जिसमें M one, M two, M three क्रमशः दो परसेंट, चार परसेंट और पाँच परसेंट खराब उत्पादन करते हैं। मतलब जितना प्रोडक्शन करती है एम वन, इसमें दो परसेंट प्रोडक्शन जो है वो खराब है, तो दो परसेंट प्रोडक्शन खराब है, टू बाई हंड्रेड ही हो जाएगा, पचास कटेगा, पॉइंट फाइव यूनिट प्रोडक्शन खराब है। और दूसरा का चार परसेंट प्रोडक्शन खराब है, चार परसेंट प्रोडक्शन खराब है, इसका मतलब हो गया भाई चार बटा सौ, चार बटा सौ तो हो जाएगा चार पंजे बीस जीरो और चार तीन बारह तेरह चौदह, तो ये हो जाएगा बच्चे वन पॉइंट फोर, ठीक है। और इनका हो जाएगा भाई हाँ, फाइव परसेंट प्रोडक्शन खराब है, तो फाइव परसेंट प्रोडक्शन खराब है, फाइव बाई हंड्रेड पाँच चौके बीस, ये दो सौ बटा सौ हो जाएगा, तो ये हो जाएगा दो यूनिट। तो टोटल प्रोडक्शन कितना खराब हो गया, तो टोटल प्रोडक्शन आपका खराब कितना हो गया, तो भाई टू और ये वन तो हो जाएगा आपका थ्री पॉइंट फोर, थ्री पॉइंट फोर में अगर हम फाइव जोड़ देंगे तो हो जाएगा तुम्हारा थ्री पॉइंट फोर में पॉइंट आप फाइव जोड़ो पाँच चार नौ, थ्री पॉइंट नाइन हो जाएगा बच्चे, ठीक है ना। थ्री पॉइंट नाइन परसेंट प्रोडक्शन हमारा खराब हो गया। हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछा है कि तो ज्ञात करिए शुद्ध उत्पादन कितने प्रतिशत है। बच्चे इसमें दो सवाल आ सकता है, वो आपसे ये भी पूछ सकता था कि कुल प्रोडक्शन का एग्रीगेट कितना परसेंट प्रोडक्शन खराब हुआ, तो आंसर होता थ्री पॉइंट नाइन परसेंट प्रोडक्शन हमारा खराब हो गया, ठीक है ना। लेकिन अगर वो आपसे ये पूछ रहा है कि बताएं तो कुल प्रोडक्शन कितना परसेंट सही उत्पादन हो रहा है, तो हंड्रेड परसेंट प्रोडक्शन था जिसमें थ्री पॉइंट नाइन परसेंट एग्रीगेट उत्पादन खराब हुआ, तो हंड्रेड में से आप हंड्रेड परसेंट माइनस थ्री पॉइंट नाइन परसेंट कर देंगे, हंड्रेड में से थ्री निकलेगा आपको हो जाएगा नाइन्टी सिक्स, सॉरी नाइन्टी सेवन, और यहाँ निकाल देंगे तो ninety six point one percent, ninety six point one, क्योंकि सौ में से तीन निकाल देंगे तो नाइन्टी सेवन हो जाएगा, नाइन्टी सेवन में से पॉइंट नाइन निकाल देंगे तो ninety six point one percent final हो जाएगा हमारा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। आप इसको कई तरीके से कर सकते थे, आप इसको सिंप्लीफाई करके आप रेशियो फॉर्म बना करके भी कर सकते थे, हंड्रेड का फॉर्म बना के भी कर सकते थे, एज वेज जैसा आपको सही लगे, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, ये हमारा चौथा सवाल था बच्चे। अब हम आते हैं अपने पांचवें सवाल पर, ठीक है। अपने पांचवें सवाल पर, पांचवा सवाल वेरी वेरी टाइम्स इंपॉर्टेंट, जितना स्टार मार्क लगाओ उतना ही कम, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत ही मज़ेदार सवाल है। ध्यान देंगे कि अगला सवाल आपका क्या है, ठीक है। हम्म, अगला सवाल ध्यान देना, ठीक है। अगला सवाल है, आर्यन पत, ताश के पत्ते का एक खेल शुरू करता है और पहले राउंड में वह राशि को दोगुना करता है और अपने दोस्त को पी रुपए दे देता है। दूसरे राउंड में वह अपनी राशि को तीन गुना करता है, जो बची हुई राशि है उसका तीन गुना करता है और अपने दोस्त को टू पी राशि दे देता है, टू पी रुपए दे देता है। और तीसरे राउंड में जो उसके पास बचा उसका वो चार गुना करता है और अपने दोस्त को पी रुपए दे देता है। और अंत में उसके पास कोई धन नहीं बचा।
यदि वह अपने दोस्त को कुल 160 रुपए दे दिया इन तीन राउंड में, तो आरंभ में उसके पास कुल कितने रुपए थे? ध्यान से सुनना बच्चे, बहुत बढ़िया सवाल, सिर्फ शब्दों का गेम है ये, 8 से 9 लाइन का सवाल है, पढ़ के घबरा मत जाना, ये मेंस का सवाल है, बहुत बढ़िया लेवल का क्वेश्चन है। एक बार फिर से पढ़ रहा हूँ, ध्यान से समझना, स्टेप बाय स्टेप क्वेश्चन को सोल्यूशन, यहाँ पे सोल्यूशन पे आ रहा हूँ, और यहाँ पे क्वेश्चंस भी आपको डिस्प्ले है, आप आराम से क्वेश्चन भी देख सकते हो। क्वेश्चन कर रहा है कि आर्यन एक ताश के पत्ते का खेल शुरू करता है, उसमें वो जितना भी रुपया लगाया पहले राउंड में उसका दूना कर देता है, तो पहले राउंड में दूना कर दिया तो टू एक्स हो गया, और उसमें से पी रुपया अपने दोस्त को दे दिया तो पी रुपया दे दिया, तो बचा ये बचा उसके पास यही जो बचा उसका उसने कर दिया 3 गुना, और जो पूरा हुआ उसका टू पी रुपया अपने दोस्त को उसने फिर दे दिया, और जो भी है उसका उसने 4 गुना किया और फिर अपने दोस्त को उसने पी रुपया दे दिया, और अब उसके पास 0, यानी कुछ भी नहीं बचा, कुछ भी नहीं बचा। क्लियर है? इक्वेशन तो नो डाउट आपको बेहतर समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर उसने x लिया, दोगुना किया, p दे दिया, तो जो बचा उसका 3 गुना किया, फिर टू पी दे दिया, फिर जो बचा उसका 4 गुना किया, p दे दिया, उसके पास फाइनली कुछ नहीं बचा, सब कुछ उसने जुए में दे दिया और अपने दोस्त को दे दिया, ठीक है। लेकिन एक चीज इसमें आप समझे, लास्ट में क्वेश्चन की लास्ट लाइन में कहा जा रहा है कि वह अपने दोस्त को कुल 160 रुपए दिया था। तो अपने दोस्त को उसने दिया कितना था? पहले पी रुपया दिया था, उसके बाद कितना दिया था? टू पी रुपया दिया था, उसके बाद लास्ट में कितना दिया था? पी रुपया दिया था। तो कुल ये किसके बराबर होना चाहिए? साठ रुपये, एक सौ साठ रुपये के। तो 2 3 ये फोर पी बराबर कितना होना चाहिए? 160 के। तो पी और कितना होना चाहिए? 40। इसका मतलब पी की वैल्यू अपने पास 40 है। तो जब पी की वैल्यू बच्चे अपने पास 40 है, देखो मैं, आप समझ गए होंगे पी की वैल्यू कितनी आई, 40। मैं यहाँ से रब कर दे रहा हूँ, आप समझ जाना। पी की वैल्यू अपने पास 40 आ गया बच्चे, ठीक है। कैसे आया समझ रहे हैं ना? पी की वैल्यू 40 आया, इसको पुट कर दो इसमें, तो ध्यान दें ये 4, यहाँ पे 3, यहाँ पे two x minus P, P की वैल्यू क्या है बच्चे? 40 है। पी की वैल्यू क्या है? 40 है। माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा? 80, और यहाँ पे क्या होगा? 40 इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? 0। अब ध्यान दे दो 40 उधर जाएगा और 4 से डिवाइड कर देंगे तो क्या आ जाएगा? 10, तो यहाँ हो जाएगा 10। ध्यान देना थोड़ा सा, ये 40 उधर जाएगा और 4 से डिवाइड कर देंगे 10, एक स्टेप मैंने जंप कर लिया, यहाँ हो जाएगा सिक्स एक्स माइनस एक सौ बीस माइनस दो सौ चालीस, दो सौ चालीस और एक सौ तीस ये तीन सौ साठ, उधर जाएगा तो हो जाएगा 360। सही जोड़ा ना भाई, सही मल्टीप्लाई किया ना, छः तीन चौके बारह और तीन, सॉरी यार तीन चौका अठारह होगा ना, सॉरी कंफ्यूज हो गए हम लोग, ठीक है, आठ त्रिक चौबीस, तो यहाँ पे जाएगा six x is equal to बच्चे ये दो तीन तीन सौ साठ और यहाँ हो जाएगा तीन सौ सत्तर, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी तीन सौ सत्तर डिवाइड बाई सिक्स, तो छः अस्सी और यहाँ पे फोर्टी। ओफो सॉरी बच्चे, एक मिस्टेक यहाँ पे हम लोग कर रहे हैं। मिस्टेक ये है कि यार ये सिक्स एक्स होगा, ये एक सौ बीस होगा ना, ये जो है वो तो एट्टी होगा ना, हम थ्री का मल्टीप्लाई यहाँ कर दे रहे हैं, ये तो एट्टी ही होगा। तो चलो यहाँ पे हो जाएगा तुम्हारा कुल दो सौ और वहाँ जाएगा दो सौ दस और यहाँ जाएगा सिक्स एक्स, तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी दो सौ दस डिवाइड बाई सिक्स। तो यहाँ पे जाएगा छः त्रिक अट्ठारह और छः त्रिक अट्ठारह हो जाएगा, तो यहाँ बचेगा तीन, छः पंजे तीस, मतलब कि आर्यन के पास शुरुआत में कुल पैंतीस रुपये थे। आर्यन के पास शुरुआत में कुल कितने रुपए थे? पैंतीस रुपए थे। आर्यन के पास शुरुआत में कितने रुपए थे? पैंतीस रुपए थे। ठीक है, तो बहुत बढ़िया सवाल था, अच्छा सवाल था और इसमें कोई भी खास कैलकुलेशन नहीं करना था बच्चे, बस ये इक्वेशन बनाना था, पी की वैल्यू अपने आप जबानी निकल रहा है। बहुत से सवाल को आपको कैलकुलेशन में मैक्सिमम कैलकुलेशन को माइंड में करना, यहाँ पे समझा रहा हूँ तो सब कुछ लिख रहा हूँ बच्चे, लेकिन मैक्सिमम कैलकुलेशंस आपको माइंड में ही रिकॉल करना है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ ये पांचों सवाल आपको समझ में आया। मैंने पांच सवाल आपको कराए, एक सवाल मैं आपको स्क्रीन पर होमवर्क दे रहा हूँ और अगली क्लास में हम अगला जो भी क्लास होगा उसमें इस होमवर्क से ही क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो आप लोग इस होमवर्क को लगाएं और कमेंट बॉक्स में अपना आंसर भी दें जो हमने यहाँ पर सवाल दिया है, बहुत बेहतरीन सवाल है। ठीक है, आगे हम जैसे ही अगला वीडियो लेके आएंगे इनसे और अच्छा सवाल आएंगे और कठिन सवाल आएंगे, बेहतर कंसेप्ट आप करा देंगे। इसको बढ़िया से एक नोट्स बनाओ और इसे अपने बुक्स में नोट करो और प्रैक्टिस स्टार्ट करो और लोगों तक इस वीडियो को शेयर भी करो ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स इसका हेल्प ले सकें और हमें छुट्टी के दिनों में सही यूज़ कर पाएँ अपने समय का। चलिए, okay, bye, take care, love you.